तो दोस्तों मैं अन्वक्स करने जा रहा हूँ आपके लिए Zenfone Max Pro M1 तो दिल थामके बैठेगा ये देखिए आपके लिए Zenfone Max Pro M1 खुलने जा रहा है तो जैसे हम सबसे वहले बॉक्स खोलते हैं हमें मिलता है ये इसके अंदर आपको दोस्तों एक क्यूट सा Sim Injector Tool आपको मिलता है Asus की ब्रेंडिंग आपको इसके उपर मिलती है उसके बाद आपको कुछ warranty information, कुछ booklets मिल जाती है इसके बाद आपको फोन मिलता है बॉक्स में फोन को अभी हम side पे रख देते हैं और क्या क्या चीज़ बॉक्स में मिलती है वो एक बार देख लेते हैं उसके बाद box में आपको एक data cable मिलती है जो की micro USB data cable है साथ में आपको एक ये बहुत अच्छा box मिलता है जिसको बोला गया है max box ये एक तरीके से passive amplifier का काम करता है अब अपने phone को ऐसे खड़ा कर सकते हो इससे क्या होगा आपको audio quality है जो थोड़ी वो बहुतर मिलेगी तो ये ही काम है बस इसका max box का इसको भी हम रख देते हैं एक बार side पे और देख लेते हैं इसमें हमें क्या मिलता है साथ में हमें दोस्तों मिलता है इसमें ये एक charger मिलता है ये आप देख सकते हैं आपको normal charger मिलता है फाइफ वर्ट टू एंपिर का आपको इसमें charger मिलता है इसके अलावा दोस्तों आपको box में कुछ नहीं मिलता है दिस्प्ले आपको इसमें मिलता है दोस्तों जो की काफी काविले तरीफ है पीछे वाली साइड आपको डूल कैमरा मिलता है LED फ्लेश मिलती है और साथी साथ आपको fingerprint sensor मिलता है fingerprint sensor का response थोड़ा सा भी slow है उपर वाली साइड आपको जो है वो secondary noise cancellation जो है वो mic मिलता है यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों नीचे वाली साइड आपको audio jack, mic और micro USB और साथी साथ आपको मिलता है speaker मिलता है यहाँ और left side बात करें तो आपको SIM injector tray मिलती है जिसमें आप अपने SIM card और memory card डाल सकते हो हाँ आपको इसमें dedicated memory card slot मिलता है दोस्तों और अगर मैं बात करूँ right side की तो आपको power on off button और साथी साथ आपको volume rocker buttons मिलते हैं front side पर आपको camera और earpiece मिलता है एक बार मैं इसको on करके आपको दिखा देता हूं दोस्तों तो यह हो चुका है on अगर मैं वैसे overview आपको तो आप देख सकते हैं आपको 2.5D का इसमें curved glass मिलता है rounded edge आपको मिलते हैं phone में कोई भी जो है वो तीखा edge नहीं है जस्त आपको rounded edge ओवराल phone में आपको मिलते हैं दोस्तों यह आप देख सकते हैं इस पर fingerprint के जो निशान है वो जो है वो छप जाते हैं जल्दी तो यह दोस्तों हो चुका है boot तो इसमें आपको straw का android मिलता है दोस् stock android इसमें आपको मिलता है दोस्तों उसके बाद इसमें जो गर हम camera की बात करें तो camera में आपको अलग-अलग features मिलते हैं यहां पे जो है अगर आपको मैं दिखाऊं तो अब भी जो है यह video camera on है यहां से हम इसको on कर लेते हैं यह जो है rear camera अभी on हो गया है इसमें आप देख स करती है तो यह वह option है इसके बाद आपको यह यहां पर beautiful option मिलता है इसको आप आफ भी रख सकते हो low mid or high पर भी रख सकते हो दोस्तों उसके बाद यहां पर settings का option है यहां पर काफी सारी settings है अगर आप DSLR की तरह ISO exposure है और white balance अपने हिसाब से कम ज़्यादा करना चाते हो तो वह भी आप यहां पर कर सकते हो दोस्तों तो यह भी काफी अच्छी बात है बट थोड़ा सा interface जो है जैसा कि आपको पता है stock android है तो इसमें ज्यादा कुछ वो नहीं है और आप देख सकते हो यह सारी चीज़ें जो हमें options मिलते हैं से scroll down करके तो आपको यहां पर मिलता है stock android और यहां पर अगर आपको applications दिखाऊं तो यहां आप देख सकते हो facebook messenger और instagram अलड़ी आपको installed मिलता है यह सारी कुछ applications हैं जो आपको pre-installed यहां पर मिलती हैं duo है drive है और काफी सारी applications हैं जो आपको pre-installed मिलती हैं दोस्तों तो यह आप इसकी look जो है वो देख सकते हो तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में बताना मुझे कैसी लगी आपको यह unboxing हाँ थोड़ी late हो गई unboxing बट आ गई आपके लिए तो बताना मुझे कैसी लगी आपको unboxing मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में दोस्तों तब त